Good morning students, welcome in the class ninth. जैसे कि आप सब जानते हैं, आज हम लोग हमारा पार्ट देख रहे हैं chapter number 11, that is reflection of light. और पिछले वीडियो में मैंने आपको रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट के बारे में बताया था, चर्चा की थी, यानी कि लाइट रिफ्लेक्ट कैसे होता है मिरर की वजह से। और मिरर यानी क्या होता है, दर्पण। और दर्पण के दो प्रकार भी हमने पिछले वीडियो में देखे हुए हैं बेटा, है ना। Mirror and types of mirrors, mirror की डेफिनेशन देखी थी हमने, है ना। और मिरर यानी देखिए, in a scientific language a surface which reflect light and create clear images is called a mirror. यानी कि मिरर वो होता है कि जिससे लाइट रिफ्लेक्ट होता है और वो एक क्लियर प्रतिबिंब बनाकर हमको दिखाता है, उसको हम लोग मिरर कहते हैं। फिर मिरर के दो टाइप हमने देखे, plane mirror और स्फेरिकल मिरर। और उसके पश्चात हमने लास्ट वीडियो में देखा कि मिरर किस तरह से कार्य करता है, है ना। मतलब जैसे कि उसके ऊपर कोई जो इंसिडेंट रे होती है, मतलब जैसे कि आपको कोई क्लियर इमेज अगर मिरर के ऊपर देखना चाहते हैं तो हमें उसके ऊपर इंसिडेंट रे डालनी होगी। मतलब उसके ऊपर कोई इंसिडेंट रे, कोई पॉइंट सोर्स से हम लोग अगर डालते हैं तो उसी परपेंडिकुलर डायरेक्शन से वो रिफ्लेक्ट होते हुए आप लोग को दिखेंगी, है ना। फिर यहाँ तक हमने पिछले वीडियो में देखा हुआ है। आज हम लोग यहाँ से शुरुआत करेंगे इन फिगर 11.2 बी। मतलब यहाँ पे ये जो फिगर आप लोग को दिखाई दे रही है ना बेटा, ये जो image, image of a point source form by a mirror, मतलब मिरर द्वारा बनाई गई इमेज किसकी बेटा, पॉइंट सोर्स की, ठीक है। मतलब कोई एक पॉइंट सोर्स है, मतलब एक कोई बल्ब या लाइट का सोर्स आप लोग यहाँ पे रख दीजिए और वहाँ से या फिर, वहाँ से या फिर जैसे दुकान में आप लोगों ने देखा होगा एक लैंप आता है रेड कलर का, उसकी रोशनी बहुत दूर तक जाती है, है ना, जिसको लेज़र लाइट करके बोलते हैं, याद आया होगा, है ना। रेड, लाल और या हरे रंग की रोशनी सीधा एक बिंदु वहाँ पे आता है, दर्शाता है, है ना। मान लीजिए कि वो बिंदु हमने ओ पॉइंट पर रखा हुआ है और ओ पॉइंट पर रखने के बाद वहाँ पे ये इंसिडेंट रेज यानी कि इसका बिंदु सोर्स से पहले निकला हुआ लाइट है आर वन, ये ऑब्जेक्ट है जिसको ऑब्जेक्ट भी हम लोग बोलेंगे। जो बिंदु सोर्स से ये पॉइंट निकल रहे हैं, रेज निकल रहे हैं, वो आर टू से दूसरी बार दूसरी इंसिडेंट रेज इनसाइड इंसिडेंट होंगी मिरर के ऊपर, वहाँ से रिफ्लेक्ट होती हुई एस टू रेज आप लोग को मिल रही है। मतलब रिफ्लेक्ट तो दोनों हो रहे हैं, पर वो डायरेक्शन कौन से दिशा में वो रिफ्लेक्ट हो रहे हैं, ये दो दिशाएँ आप लोग को यहाँ पे बताई गई है बेटा।
पहली की जब आर वन से रेज इंसिडेंट हुए थे वो एस वन इस दिशा में रिफ्लेक्ट हुए और are to जब इंसिडेंट हुए थे तो इस दिशा में रिफ्लेक्ट हुए, ठीक है। तो ये हो गई हमारी plane mirror का फ्रंट सरफेस, ठीक है। अब ये बैक सरफेस क्या है और ये ओ वन क्या है, ये इमेज यहाँ पर बाहर में यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, ये सब चीज़ें मैं आप लोग को अभी समझा के बताऊंगा। तो पढ़ते हैं जो पोर्शन दिया है उसके बारे में चर्चा करेंगे। तो in figure 11.2 B show the point source O in front of the plane mirror M one M two. M one M two नामक plane mirror साधा सीधा साधा प्लेन दर्पण है, उसके सामने वो मिरर का नाम यहाँ पे दिया गया बेटा एम वन और M two. Incident rays O R one and O R two get reflected according to the laws of reflection along path R one S one and R two S two respectively. मतलब इंसिडेंट रेज यानी कि ओ आर वन और ओ आर टू ये रिफ्लेक्ट होकर आपको दो अलग-अलग पाथ यहाँ पे दिखाते हैं। यहाँ पे पहली पाथ होती है बेटा आर वन एस वन जो कि रिफ्लेक्टेड पाथ है, और दूसरी पाथ है are to S to, वो भी एक रिफ्लेक्टेड पाथ है। वो दोनों पाथ आप लोग को अलग-अलग तरीके से यहाँ पे दिखा रही है। तो when these reflected rays are extended behind the mirror, मतलब ये रिफ्लेक्टेड जो रेज हैं वो इनको अगर एक्सटेंड किया जाए, थोड़ा सा और बढ़ा दिया जाए। देखिए बेटा आपके सामने मान के चलिए कि ये पीछे वाला पोर्शन नहीं है, तो देखिए इस तरह से ये पीछे वाले पोर्शन को मैंने यहाँ पे ढक दिया है। ओ आर वन और ओ आर टू ये दोनों रेज यहाँ पे इंसिडेंट होकर रिफ्लेक्ट हो रही है। ये दोनों जो एस वन और एस टू रिफ्लेक्टेड रेज हैं, इनको अगर और सामने यहाँ पे कोई एक पॉइंट तक एक्सटेंड किया जाए, ऐसा बोला गया है। ये ओ वन पॉइंट है, हमें पता नहीं है, ओ वन पॉइंट हमको तो बाद में मिलेगा, लेकिन इसको एक्सटेंड करना है। तो एक्सटेंड कैसे करेंगे बेटा, तो ये देखिए मेरे हाथ में यहाँ पे स्केल है और स्केल से मैं क्या करूँगा, इस रेज, इस रेज को यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, थोड़ा सा बढ़ा दूंगा और सामने तक जहाँ तक ये रेज जाना चाहती है वहाँ तक इसको क्या करूँगा बेटा, मैं यहाँ तक ये अलग वाले पेज पर इसे ड्रॉ करूँगा। ये देखिए यहाँ तक मैंने इसे ड्रॉ कर दिया। अब ये जो दूसरा रिफ्लेक्टेड रेज है इसे भी मैं, एस वन जो है इसे भी मैं थोड़ा सा यहाँ पे क्या करूँगा बेटा, एक्सटेंड कर दूंगा। जैसे कि आपको आकृति में बोला गया है वैसे इसको एक्सटेंड कर लेना है। और एक्सटेंड करने के बाद यहाँ पे एक पॉइंट मिलेगा, वो वो ओ वन पॉइंट होगा और वो ओ वन पॉइंट एकदम समान डिस्टेंस, इक्वल डिस्टेंस पे आप लोग को यहाँ पे मिलने वाला है। देखिए बेटा, तो जितना अंतर यहाँ पे ओ और एम वन में है उतना ही अंतर एम वन और एम ओ वन में है, ठीक है। और यही इमेज यहाँ पे बनाई गई है और यही चीज़ आपको यहाँ पे बताई गई है।
When these reflected rays are extended behind the mirror, मतलब ये रिफ्लेक्टेड रेज को अगर एक्सटेंड किया, बढ़ा दिया जाए, they meet at O1, ये O1 पे मिलेंगी। When see from E, the rays appear to be coming from O1। और यदि हम लोग E से देखें, यहाँ पे हमारी आँख है और आँख से अगर देखें तो हमको लगेगा कि ये जो रिफ्लेक्टेड रेज है वो कहाँ से आ रही है, O1 से आ रही है, ये O1 point से आ रही है, ऐसा लगेगा ना हमें। लेकिन वो एग्जैक्टली कहाँ से आ रही है, वो O से आ रही है। Other rays starting from O also get reflected and appears to be coming from O1. इसका मतलब क्या है कि यदि O से और दूसरे तरह की और कोई रेज भी निकलती हुई हम लोग को दिखाई दी तो वो भी हमें ऐसा लगेगा कि O1 से ही आ रही है। ये भी हम लोग करके देख लेते हैं। मेरे पास आ, कॉपी में मैंने ये, ये इमेज बना के रखी है, देखिए। तो देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पे मैंने सेम इमेज बनाई है वही है ओ आर वन और ओ आर टू। यहाँ पे R one S one reflected और R two S two reflected rays आपको यहाँ पे दिखाई दे रही है। अब मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे एक थर्ड पॉइंट सोर्स से निकलने वाला एक थर्ड रे यहाँ पे बनाता हूँ। देखिए इस तरह से प्लेन एक सीधी लाइन यहाँ पे आपको बनानी है और ये बनाने के बाद अब मैं क्या करूँगा कि यहाँ से ये किस तरह से रिफ्लेक्ट होती है वो रिफ्लेक्शन यहाँ पे दिखा दूंगा। देखिए इस तरह से ये रिफ्लेक्ट हो रही है। अब ये रिफ्लेक्ट होते हुए मैं इसका नाम दे देता हूँ, मान लीजिए कि ये आर थ्री है और यहाँ पे जो आप लोग को रिफ्लेक्टेड रेज मिल रही है वो मान लेते हैं कि एस थ्री है। ठीक है, अब मान लेते हैं कि पॉइंट सोर्स से निकलने वाली थर्ड रे, यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसे एक्सटेंड अगर करूँ तो इसे एक्सटेंड करने के बाद ये रिफ्लेक्ट होती हुई आप लोग को यहाँ पे दिखाई देगी और वो किस तरह से रिफ्लेक्ट होती है ये भी मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। देखिए ये इस तरह से रिफ्लेक्ट होती है। तो ये जो इंसिडेंट रे थ्री ये आर थ्री है तो इसको हम लोग आर फोर नाम देते हैं और आर फोर के बाद ये रिफ्लेक्ट होकर यहाँ पे एस फोर नाम से ये रिफ्लेक्ट हो रही है। तो आर फोर एस फोर हो गया, आर वन एस वन हो गया, are to S to हो गया, ये आर थ्री एस थ्री हो गया। तो यदि हम लोग जैसे अभी चर्चा कर रहे थे और इन दोनों रेज के जो इंट्री मतलब इंसिडेंट पॉइंट है रिफ्लेक्ट होने के पहले वाले, ये इंसिडेंट पॉइंट को अगर यहाँ पे दोनों को जोड़ा जाए तो ये कहाँ तक जाएगी ये चेक कर लेते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, ये आपको ये एकदम बराबर ओ वन पर जाकर मिलती हुई आप लोग को यहाँ पे दिखाई दे रही है। और वैसे ही आर फोर वाली एक आर फोर लाइन को भी यदि एक्सटेंड किया जाए तो वो भी आप लोग को इस तरह से O one को ही मिलती हुई आप लोग को दिखाई देगी। तो ये बात समझ में आई आप लोग को, इस शब्द का, इस सेंटेंस का क्या कहना है कि other rays coming from O, मतलब ओ से निकलने वाली बहुत सारी रेज अगर हम लोग रिफ्लेक्ट की जाए और उसे एक्सटेंड किया जाए तो ऐसा लगेगा कि to be coming from O one, ऐसा लगेगा कि वो ओ वन से ही आ रही है। देखिए ये आंख है हमारी, तो हमको ऐसा लग रहा है कि ये जो रेज है ना वो ओ वन से निकल रही है, लेकिन ओ वन से निकल रही है क्या? नहीं, वो रिफ्लेक्ट हो रही है बेटा ओ से, ओ से इंसिडेंट होके वो रिफ्लेक्ट हो रही है। एग्जैक्ट इमेज कहाँ पे फॉर्म हो रही है? आईज में जो हम लोग को यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है, वो है हमारी एग्जैक्ट इमेज। तो इसके बाद यहाँ पे आप लोग को बोला गया है thus point O one is the image of point O, इसलिए दस ओ वन जो है वो क्या हो गई, हमारी इमेज हो गई। तो यहाँ पे हम लोग क्या लिख लेंगे, इमेज लिख लेंगे। तो ये हमारी एग्जैक्ट इमेज यहाँ पे बन गई है। तो यहाँ पे आप लोग को एक, अ, वर्चुअल इमेज की डेफिनेशन आप लोग को बताई गई है। वर्चुअल इमेज यानी क्या होता है। नेक्स्ट यहाँ पे एक आप लोग को, अ, फार्मूला भी दिया गया है। ये दोनों चीज़ें हम लोग यहाँ पे, अ, बोल्ड पोर्शन में हम लोग देखेंगे। The reflected rays do not actually meet, मतलब रिफ्लेक्टेड जो रेज होती है ना, ये जो रिफ्लेक्ट हो रही है वो दोनों, वो हर एक रिफ्लेक्टेड रेज कभी भी एक दूसरे को मिलती नहीं है। मिलती नहीं है मतलब, मतलब एक दूसरे के साथ, अ, टच नहीं होती, मिलती नहीं है, दोनों अलग-अलग जाती हैं। Hence such an image is called a virtual image. और उस प्रकार की हर एक इमेज को हम लोग वर्चुअल इमेज कहेंगे। The particular distance of the image from the mirror is equal to the particular distance of the source from the mirror. मतलब यहाँ पे आप लोग को बोला गया है कि परपेंडिकुलर डिस्टेंस, यानी कि देखिए एम वन से लेकर ओ वन तक ये जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस जो है इमेज का फ्रॉम द मिरर, मतलब एम वन से निकलने वाला परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओ वन तक इमेज का, वो किसके इक्वल होता है, किसके समान होता है, is equal to the perpendicular distance of the source from the mirror. मतलब सोर्स से निकलने वाला जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस है मिरर तक आने वाला, उतने, अ, डिस्टेंस के बराबर होता है इमेज का। मतलब M one O one is equal to M one O, ये सेंटेंस यहाँ पे आप लोग को बताया गया है। मैं यहाँ पे पेंसिल से लिखना चाहूँगा, M one O one is equal to क्या होगा बेटा, एम वन ओ, ये डिस्टेंस सेम होता है, यहाँ पे आपको बताया गया है। नेक्स्ट हम लोग चलते हैं, if we use an extended source instead of a point source. मतलब देखिए बेटा, पॉइंट सोर्स जैसे कि लेजर लाइट हमने लिया हुआ था और लेजर लाइट से निकलने वाले जो, अम, रेज थे उसको रिफ्लेक्ट करके हमने देखा। अब हम लोग क्या करेंगे, कोई पॉइंट सोर्स ना लेते हुए, लेजर लाइट ना लेते हुए या कोई बल्ब नहीं लेते हुए हम लोग क्या कर रहे हैं कि एक कोई सोर्स ले लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक पेंसिल रखी हुई है और यहाँ पे मान लीजिए कि स्ट्रेट में हमारा एक मिरर है, तो मिरर में जैसे कि अगर आप पेंसिल को देखना चाहें तो उसकी अपोजिट इमेज उसके रॉन्ग साइड में बनती है, फ्रंट साइड के पीछे बैक साइड में बनती है, वो इस तरह से होगी बेटा, है ना। जैसे कि आपको पता है, कोई अगर किताब में लिखे हुए लेटर्स अगर आप लोग मिरर के यानी कि दर्पण के सामने अगर रखते हैं तो आप लोग को उल्टे दिखाई देते हैं, है ना। यदि ई रखा तो वो उल्टा ई दिखाई देगा हम लोग को, सीधा ई अगर रखा है तो वो उल्टा ई दिखाई देगा, है ना। तो वो क्यों दिखता है, इसका आंसर हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो if we use an extended source instead of a point source, an image is form of every point of the source, thereby forming an extended image of the whole source. मतलब इसकी एक्सटेंडेड इमेज से हम लोगों ने आ, पूरे सोर्स ऑफ इमेज, सोर्स की एक पर्टिकुलर इमेज यहाँ पे सेपरेट बनाई हुई है। वो कैसे बनाई है बेटा, इक्वल डिस्टेंस से बनाई है, क्योंकि पॉइंट सोर्स से आप लोग को ये समझ में आ गया था कि O, O M one, M one O one is equal to M one O हम लोग को यहाँ पे मिल गया था। मतलब जितने दूर पॉइंट सोर्स होगा उतनी ही दूर उसकी इमेज भी बनेगी। वैसे ही ये जो पेंसिल की नोक है, ये नोक से निकलने वाला जो पॉइंट सोर्स का पी है उसके समांतर इक्वल डिस्टेंस पे पी वन इमेज फॉर्म होगी। वैसे ही इसका जो एंड है, ये पेंसिल का एंड है, ये क्यू, ये क्यू पे आ, निकलने वाला जो पॉइंट मतलब लास्ट एंडिंग पॉइंट होगा उतने ही डिस्टेंस पे क्यू वन ये वाला पॉइंट आप लोग को इक्वल डिस्टेंस पे आपको यहाँ पे मिलने वाला है। समझ में आ रहा है आप लोग को? तो thereby forming an extended image of the whole source as shown in figure 11.2c, an extended source PQ is kept in front of the mirror M1 M2। मतलब कोई एक एक्सटेंडेड सोर्स जो है पेंसिल, वो हमने M1 M2 के ये मिरर है उसके फ्रंट साइज में रख दिया है। The image of P and Q are form at P1 and Q1 respectively. और P और Q की जो इमेज है वो P1 और Q1 equal distance पर दूसरे साइड बैक साइड में बनती हुई आप लोग को दिखाई देगी। Similarly images of all point between P and Q are form between P1 and Q1। और P और Q के बीच में जितनी भी इमेज है वो पूरी की पूरी इमेज जैसे कि वैसे कॉपी होके उसी तरह से आप लोग को P1 और Q1 के बीच में फॉर्म होते हुए आप लोग को दिखाई देगी, resulting in the image P1 Q1 of the entire extended source. और जैसे कि P और Q बना, उसके बीच वाला भाग बना, वो ये पूरा का पूरा भाग बना, तो ये पूरा का पूरा रिजल्टिंग इमेज बन बनकर आप लोग के सामने तैयार होकर आप लोग को दिखाई देगी। ये हो गया मिरर के सामने वाला भाग और मिरर के पीछे वाला भाग, ठीक है, जो कि आप लोग को रिफ्लेक्ट होके अपोजिट फॉर्म में बनती हुई आपको दिखाई देती है। रिफ्लेक्शन इमेज है ये, जिसको हम लोग यहाँ पे रिजल्टिंग इमेज भी कहते हैं। तो the image form by a plane mirror is of the same size as the source. इसका क्या मतलब है? ये जो बोल्ड पोर्शन आप लोग को दिया गया है इसका ये मतलब है, ये क्या कहना चाहता है कि दो जो भी इमेज यहाँ पे फॉर्म होती है plane mirror द्वारा जो भी इमेज फॉर्म होती है वो मिरर, वो इमेज क्या होती है, सेम साइज की होती है जैसे कि आपको सोर्स में दिखाई देती है। सोर्स मतलब ये ओरिजिनल पेंसिल, और उसकी जो इमेज फॉर्म होगी, जो डुप्लीकेट इमेज फॉर्म होगी वो क्या होगी, सेम साइज की होगी। जो भी फॉर्म होगी ना वो plane mirror द्वारा बनी हुई इमेज जो होती है वो सेम साइज की होती है। ये इसका मतलब है, ये बताना चाहता है। अब इसके नीचे दो प्रश्न आपको पूछे गए हैं। If you hold a page of a book, मतलब बुक का एक पेज आपको मिरर के सामने रखना है और in front of the mirror, we see laterally inverted letters in the mirror. हमें उसके जो अक्षर हैं वो उल्टे दिखाई देते हैं, ऐसा क्यों होता है, why does it happen, ऐसा क्यों होता है। और दूसरा प्रश्न है which letter of the English alphabet form images that look the same as the original letter. मतलब इंग्लिश अल्फाबेट का ऐसा कौन सा लेटर है जो जिसका प्रतिबिंब या इसकी इमेज मिरर द्वारा बनाने के बाद भी वैसी की वैसी ही रहती है, है ना, जो बिल्कुल भी नहीं बदलता। तो देखिए बेटा, जैसे कि अब मैं एक पहले प्रश्न का उत्तर थोड़ी देर में दूंगा, दूसरे प्रश्न का उत्तर मैं बता देता हूँ। वो लेटर है इंग्लिश का आई, करेक्ट। जिसने, जिन्होंने भी बताया उनका एकदम सही है, आई जो लेटर है वो एकदम सही है। फर्स्ट जो क्वेश्चन है, फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर यहाँ पे नेक्स्ट पेज में आप लोग को दिया गया है। The image of a word appears laterally inverted in the mirror, मतलब जो भी, अ, सम, सा, दर्पण के सामने रखे हुए पेज में दिखाई देने वाले वर्ड्स होते हैं, अल्फ़ाबेट्स होते हैं, वो इमेज होते हैं, है ना, वर्ड के इमेज होते हैं, वो हमको इन्वर्टेड यानी कि उल्टे क्यों दिखाई देते हैं। तो the image of every point of the word is form behind the mirror. सामने दिखने वाले जो सोर्स होते हैं, मतलब अल्फ़ाबेट्स होते हैं, ओरिजिनल वाले अल्फ़ाबेट्स, वो पॉइंट के एवरी पॉइंट, उसका हर एक पॉइंट जो है वर्ड का, वो मिरर के बिहाइंड मतलब दर्पण के पीछे और वही डिस्टेंस है, सेम डिस्टेंस है, आ, उसकी अलग इमेज फॉर्म करते हैं, उल्टी इमेज फॉर्म करते हैं। जितने दूर वो है उतनी ही सेम वैसे की वैसी इमेज उसके ऊपर बनती हुई आप लोग को दिखाई देगी, है ना। तो from the mirror at the point itself this is called lateral inversion. इसी को हम लोग लैटरल इन्वर्शन भी कहते हैं। लैटरल इन्वर्शन समझ में आया बेटा आप लोग को? जैसे कि आप लोग यहाँ पे दर्पण रखिए और उसके ऊपर किताब उल्टी रख के देखिए और दोनों एक साथ ए, आसपास देखिए, मतलब सामने यहाँ पे दर्पण है, ये किताब है, दोनों एक देखिए, ऐसा थोड़ा सा चेंज करके देखेंगे ना तो यहाँ पे मान लीजिए कि उल्टा ई लिखा हुआ है, तो यहाँ पे आप लोग को दर्पण में सीधा ही दिखेगा। मतलब हर एक पॉइंट सोर्स को, every point on the word, मतलब हर एक पॉइंट वर्ड के हर एक पॉइंट को वो उसके पीछे में समान बनाने की कोशिश करता है, लेकिन मिरर में आने के बाद वो सेम डिस्टेंस पे होने की वजह से वो उल्टा हो जाता है। And this is called lateral inversion, और इसी को हम लोग लैटरल इन्वर्शन भी कहते हैं। तो when a person stand in front of a plane mirror, how is the image form? मतलब यदि कोई पर्सन, अ, plane mirror के सामने खड़ा है तो उसकी इमेज कैसे फॉर्म होती है, what is the nature of the image, और इसके पीछे उसका, अ, उस इमेज का क्या नेचर है, ये सब हम लोग जानेंगे, ठीक है। वैसे ही ये जो दूसरा पैरा है, आखिरी आखिरी में बताना चाहूँगा बेटा, place two plane mirror at an angle of 90 degree. मतलब देखिए ये एक मिरर है और उसके 90 डिग्री पर राइट एंगल डायरेक्शन पर आप लोगों ने 90 डिग्री पर दूसरा मिरर लगाया हुआ है, दोनों एक दूसरे के समीप है, to each other. Place a small object between them, मतलब एक सीधा साधा एक छोटा सा टुकड़ा, बर्फ का टुकड़ा मान लीजिए, या फिर कोई, अ, लकड़ी का टुकड़ा यहाँ पे हम लोग को रख देना है। और, अ, image will be form in both mirror, और ये दोनों मिरर में इमेज फॉर्म होती हुई आप लोग को दिखाई देगी। ऐसा देखा जाए तो इसकी दूसरी एक ही इमेज यहाँ पे बननी चाहिए, लेकिन जैसे कि आप लोग को पता है बेटा, हम लोग, अ, अ, रमन साइंस गए थे और रमन साइंस में आप लोगों ने देखा होगा, अ, वहाँ पे मिरर की, अ, दर्पण की जादुई दुनिया आप लोगों ने देखी थी, है ना। हम लोग को दरवाज़ा नहीं दिख रहा था कहाँ से जाएं और कहाँ से नहीं, वैसी कंडीशन यहाँ पे बनती है। मतलब मेरा पूछना ये है कि इस कंडीशन में एक, अ, बॉक्स रखने के बाद, एक छोटा सा का-, टुकड़ा रखने के बाद इसके कितने इमेज यहाँ पे फॉर्म होते हैं, how many images do you see, आप कितने इमेज देख सकते हैं। इसका जवाब मैं अगले वीडियो में आप लोग को दूंगा। तब तक जितना पोर्शन आज मैंने पढ़ाया हुआ है ये पोर्शन आप लोग अच्छे से पढ़िए, याद करिए, लिख कर देखिए और, अ, इंग्लिश को रीड करने की कोशिश कीजिए। Thank you class. अ, बाहर जाते हैं तो दो गज की दूरी रखिए और, अ, अ, मास्क ठीक से पहनिए और बार-बार हाथ धोते रहिए। Thank you class, take care, bye.